कहानी के शुरुआत में हम Kate नाम की एक English teacher को class में बच्चों को पढ़ाता हुआ देखते हैं तब ही वो देखती है कि एक बच्चा छुपकर एक comic book पढ़ रहा है जिस पर Kate उस बच्चे को वो comic सब के सामने पढ़ने को कहती है और जब वो बच्चा comic पढ़ना शुरू करता है तो Kate को भी उस comic में interest आ जाता है लेकिन तब ही principal class में आकर उन सब को देख लेते हैं वो Kate को उनके office में आने को कहते हैं office में जाने के बाद principal indirectly Kate को बोलते हैं कि मुझे लगता है अब तुम्हें job छोड़ देनी चाहिए वहीं दूसरी तरफ हम Megan नाम की एक लड़की को देखते हैं जो एक sales girl थी वो एक company में cosmetic products बेचने के लिए आई हुई थी लेकिन उस company को Megan के cosmetic products अच्छे नहीं लगते जिससे वो उन cosmetic products को नहीं बेच पाती और घुसे में वहाँ से बाहर जाने लगती है जब वो company से बाहर आती है तो देखती है कि एक police वाला उसकी car को police station ले जा रहा है क्योंकि Megan ने अपनी car को no parking area में खड़ा किया हुआ था महीं school के बाद Kate जब घर वापस आती है तो हमें पता चलता है कि Kate और Megan दोनों best friends हैं जो साथ ही में रहती थी अब Megan का आज का दिन पूरा वेश्ट चला गया था इसलिए वो थोड़ा relax feel करने के लिए dance कर रही थी और Kate को भी अपने साथ dance करने को कहती है तब ही Megan Kate को बताती है कि आज उसका पूरा दिन वेश्ट चला गया क्योंकि उससे एक single product भी नहीं बिक पाया और साथ ही उसकी कार को no parking area से पुलिस ने उठा लिया यहाँ पर Kate भी उसको बताती है कि प्रिंसिपल ने भी उसे नौकरी छोडने के लिए कहा है वेल नेक्स डे मेगन केट को सुब़ चार बजे ही जगा देती है और उसको कहती है कि उन्हें कहीं जाना है लेकिन केट मेगन से कहती है कि इस बारे में हम सुब़ बात करेंगे लेकिन मेगन उससे कहती है कि उनकी flight को सिर्फ तीन घंटे रह गए है यहां Kate मेगन के साथ जाना तो नहीं चाती थी, लेकिन मेगन ने पहले से ही उसके टिकेट्स बुक करा रखी थी, तो Kate को मेगन के साथ मजबूरी में जाना ही पढ़ता है। पर पहुंचने के बाद मेगन एरपोर्ट पर लंबी लाइन देख कर समच जाती है कि अगर वो इस लाइन में लगे रहे तो उनकी फ्लाइट मिस हो जाएगी। तबी मेगन एरपोर्ट पर काम कर रहे एक लड़के की पास जाकर उसके साथ फलर्ट करने लगती है, जिससे वो लड़का उन्हें बिना लाइन में इंतिजार करे आगे भीज़ देता है। इसके बाद केट और मेगन दोनों प्लेन पर चड़कर अपनी अपनी बुक की हुई सीट पर बैट जाती हैं। से वो प्लेन को सेंट लुई में लेंड कर आ रहे हैं। अब यहाँ पर अगली फलाइट के शिडूल होने तक मेगन और केट सेंट लुई के एक शेरिटन नाम के होटल में रुख जाते हैं। होटल के रिसेप्शन पर पहुँचकर मेगन को पता चलता है कि उसका बैग एरपोर्ट पर ही कहीं खो गया है। इस बात से वो अपसेट हो जाती है। फिर भी वो दोनों अपने रूम में जाने के लिए लिफ्ट में चड़ने लगती हैं कि तभी महां उन्हें रायन मिलता है। रायन के पूचने पर मेगन उसे बताती है कि हम यहाँ पर अपनी फ्रेंड की शादी के लिए आई हैं। अपने रूम में पहुचने पर मेगन केट से कहती है कि मेरा बैग एरपोर्ट पर रह गया है इसलिए मेरे पास अब शाम को पहनने के लिए कुछ भी नहीं है तो क्या तुम अपनी ड्रेस मुझे दे सकती हो। केट उसे ये कहते हुए मना कर देती है कि मेरे पास भी सिर्फ एक ही ड्रेस है शाम को केट मेगन को बिना बताए रायन से मिलने अकेले ही चली जाती है। केट और मेगन उसके सामने डांस करती है लेकिन डांस करते वक्त मेगन बहुत एकसाइट हो चुकी थी जिससे उसकी ड्रेस नीचे गर जाती है इसके बाद वो तीनों वहां से होटेल वापिस चाते हैं। लगता था इसलिए वो उनके साथ जाने से मना कर देती है। लेकिन इसी बीच मेगन शेंपेन की बॉटल को खोल देती है जिससे उस बॉटल का ढखकन सीधा जमीन पर जाकर बलून उड़ा रहे कैप्टन की आँख पर जोर से लगता है और उसे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। अब क्योंकि कैप्टन की एक आँख पहले से ही नहीं थी इसलिए वो बिना देखे ही अपना होट एर बलून एक बच्चों की चल रही पार्टी में लैंड कर देता है। इसके बाद वो तीनों दोबारा होटल में चले जाते हैं। होटल में पहुँचकर रायन उनको कहता है कि पूल में स्विमिंग करने जा रहा हूँ। अब क्योंकि रायन उन दोनों से बलून राइड खराब करने के लिए नारास था इसलिए केट और मेगन पूल में रायन को इंप्रेस करने के लिए बहुत छोटी ड्रेस पहन कर आ चाती हैं। रायन से कहती है कि क्या हम भी तुमारे साथ चल सकते हैं। पंप पर केट वाश्रूम के लिए चली जाती है लेकिन तभी बाहर से मेगन वाश्रूम का डोर बंद कर देती है क्योंकि वो केट से अपनी इंसल्ट का बदला लेना चाहती थी। पर केट बाश्रूम में फंस गई थी। बाहर मेगन रायन के साथ फलर्ट कर रही थी। जिससे रायन केट के कंधे की मसाच करने लग जाता है। अब यहाँ पर यह देखकर मेगन गुस्से से फर जाती है। एकसिडेंट की वज़़ से उन चारों को रात एक होटेल में बितानी पड़ती है। जब केट कार से नीचे उतरने लगती है तो उसे कार में पड़ी उस खाली वाइन बॉटल में नींद की कोलियां दिखाई देती हैं। जिस वज़़़ से केट होटेल में मेगन से अलग एक रूम बुक करती है। होटेल में देर रात को जब केट एक वेंडिंग मशीन में अपने लिए कोल डिंक लेने आई हुई थी तबी उसे वहाँ रायन मिल जाता है। रायन केट से कहता है कि मैं हर समय मेगन के साथ होनी की वज़़़ से तुम से प्राइवेट में बात न एक लड़के यानि रायन के लिए अपनी फ्रेंडशिप खराब नहीं करनी चाहिए। बातों बातों में मेगन केट को ये भी बता देती है कि वो रायन के साथ कल रात होटल रूम में इंटिमेट हो चुकी है। ये सुनकर केट है कल रात रायन मेरे साथ भी इंटिमेट हु पुलिस को बताता है। पुलिस से उन्हें छोडने की रिक्वेस्ट करती है। पुलिस से उन्हें के रिक्वेस्ट करता है कि प्लीस मेरीड लाइफ को खराब मत करो। इसके बाद मेगन और केट एरपोर्ट के लिए निकल जाती है। पता चलता है कि उनकी फ्लाइट चार घंटे लेट है जिससे मेगन क्रेग से मिलने उसकी शौप पर चली जाती है। जहां पर वो क्रैग से थोड़ी बाते करती है और वहां से जाने से पहले मेगन क्रैग को किस करती है इसके बाद वो एरपोर्ट जाकर केट से कहती है कि शायद अब हमें एक साथ नहीं रहना चाहिए केट भी उसे कहती है कि मुझे लगता है तुम ठीक कह रही हो वहीं मेगन क्रेग के साथ शादी करके रिलेशन्शिप में आ गई थी दोस्तों हमारे Fox Explaner हिंदी चानल को सब्सक्राइब करना मत भूलना